हेलो स्टूडेंट्स, बच्चों ये हमारा सेकंड लेक्चर है मैप पे। फर्स्ट लेक्चर में हमने दो मैप कंप्लीट किए थे, ये हमारा तीसरा मैप है, फर्स्ट ही चैप्टर से है। तो सेम सी चीज़ें हो सकती हैं कि जो हमने पिछले मैप में कवर किया है उससे थोड़ा सा अलग होगा यहाँ पे। तो यहाँ पे हमें क्या करना है कि हमारे जो पड़ोसी देश हैं और उनकी जो राजधानियाँ हैं उनके बारे में देखेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं जो स्थलीय सीमा से, जो हमारी बाउंड्री है स्थलीय ज़मीन से लगते हुए देश हैं उनके बारे में हम जानेंगे। तो यहाँ पर पहले हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं पाकिस्तान। पाकिस्तान पश्चिम के साइड से लगता हुआ पड़ोसी देश है, इसकी राजधानी है इस्लामाबाद। उसके बाद अफ़गानिस्तान है, अफ़गानिस्तान की राजधानी है काबुल। उसके बाद यहाँ पर हम आ जाते हैं नेपाल, नेपाल की राजधानी है काठमांडू। और यहाँ भूटान है, भूटान की जो राजधानी है वो थिम्पू है। और उसके बाद बांग्लादेश है, ये बांग्लादेश हो गया, बांग्लादेश की जो राजधानी है वो ढाका है। और ये हमारा म्यांमार है, जो बचपन में बीए वाली ट्रिक हमने की थी उसी के ही ये पार्ट हैं। ये स्थलीय सीमा से लगे हुए हमारे पड़ोसी देश हैं। और म्यांमार की यदि मैं ये हमारा म्यांमार हो गया। और उसके बाद हमारे जो दो द्वीपीय देश हैं पड़ोसी, उनकी बात करते हैं। श्रीलंका, श्रीलंका की राजधानी है कोलंबो। और मालदीव भी हमारा द्वीपीय पड़ोसी देश है और मालदीव की जो राजधानी है वो है माले। तो ये हमें करना था। उसके बाद भारत के बीचों बीच से एक रेखा गुजरती है, वो है साढ़े तेईस डिग्री से हमारी कर्क रेखा गुजरती है, भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। और ये जो आठ राज्य हैं, गुजरात, राजस्थान, ये हमारा गुजरात हो गया, ये राजस्थान का एरिया हो गया, थोड़ा सा मध्य प्रदेश हो गया, और छत्तीसगढ़ हो गया, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो हमारे आठ राज्यों से होकर गुजरती है। उसके बाद दूसरी एक और लाइन है जो भारत के बीचों बीच से गुजरती है, जिससे हमने समय को लिया है, सेंट्रल मेरिडियन या मध्याह्न रेखा, जिसके अकॉर्डिंग हमने अपना टाइम माना है। ये उत्तर प्रदेश के मिर्ज़ापुर नैनी से निकलती है और ये जो टाइम है पूरे भारत का समय माना गया है। तो इस मैप में हमें यही करना था। उसके बाद यहाँ पर एक चीन का बहुत ज़्यादा, चीन की जो राजधानी है वो बीजिंग है। तो ये क्या थे, हमारे पड़ोसी देश थे, उनकी राजधानियाँ थी। कर्क रेखा कितने राज्यों से गुजरती है, मध्याह्न रेखा है वो भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरती है। और जो टाइम लोकेशन उसकी दी गई है बयासी डिग्री तीस मिनट की लोकेशन है जहाँ से वो गुजरती है। तो इस मैप में हमें इतना ही करना था। फर्स्ट चैप्टर का मैप हमारा कंप्लीट होता है। उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आया होगा। Thanks for watching video, have a nice day.